Hello friends, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में जानेंगे urbanization की कंसेप्ट, जिसमें हम जानेंगे उसकी मीनिंग क्या है, उसकी definition क्या है, उसके causes क्या है, उसके impact क्या है और उसके कारण क्या-क्या प्रॉब्लम्स है। तो चलिए चलते हैं हमारी वीडियो की ओर और, और सबसे पहले जानते हैं कि urbanization होता क्या है। तो urbanization एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। जैसे जैसे ग्रेजुअल ग्रोथ हुई इकोनॉमी में, urbanization की प्रोसेस भी शिफ्ट करते गई रूरल से अर्बन एरिया के लिए, along with growth of sub industrialise urban centre. कि जैसे जैसे हमारी इकोनॉमी में ग्रोथ हुई, हम हमारी जो रूरल पॉपुलेशन है वो शिफ्ट करते गई कहाँ से, रूरल से अर्बन एरियाज की ओर, और यही था हमारा urbanization. इसी को हम कहते हैं urbanization, कि हम धीरे धीरे अर्बन एरियाज के तरफ जाते जा रहे हैं। Due to social and economic pressure, people from backward villages started to move towards urbanized center in search of job, where newly indus-, established industries and ancillary activities continuously offers job opportunities to those migrating peoples. जैसे जैसे हमारे सोशियो इकोनॉमिक प्रेशर बढ़ते गए, तो हम वैसे वैसे गांव के लोग अर्बन एरियाज तरफ बढ़ते गए, क्योंकि अर्बन एरियाज में इंडस्ट्रीज बहुत सारे स्टेबलाइज हो गए थे, जिसके कारण वहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा थी, इसलिए माइग्रेशन भी बढ़ते गया। लेकिन जो पेस था हमारा urbanization का वो फास्ट है। अगर वो फास्ट तभी होगा अगर हमारा इंडस्ट्रियल ग्रोथ भी फास्ट होगा, और वो डिक्लाइन होगा तभी जब अर्बन पॉपुलेशन जो है हमारी कंट्री के वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। मतलब जैसे जैसे इंडस्ट्रीज बढ़ेंगे तो हम urbanization प्रोसेस बढ़ते जाएगा, मतलब हम और से और से ज़्यादा अर्बन एरियाज की तरफ जाएंगे। और ये तभी डिक्लाइन होगी कि जब एक लेवल आ जाएगा कि अर्बन एरियाज के पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो गई है, और इसे हम कम कैसे कर सकते हैं, रूरल एरिया पे ही इकोनॉमी जनरेट करके। तो ये थी urbanization. अब देख लेते हैं उसके कुछ definition. तो पहला definition है increase in the volume of the total population in urban areas, इसे हम बोलते हैं urbanization. इसे अलग रूप में और डिफाइन कर सकते हैं कि mass movement of people from rural to urban areas, that is cities and towns, इसे हम बोलते हैं urbanization. ये इस तरह का प्रोसेस है जिसमें population of city and town बढ़ते जा रही है, ये मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया है। और इसे बोल सकते हैं कि urbanization refers to the transformation of society where rural economy is being transform to advance industrial economy. यानी तो इसे एक सोशल प्रोसेस भी बोल सकते हैं जहाँ cities grow and society become more urban, कि जो हमारा society है वो रूरल से अर्बन की ओर बढ़ते जा रहा है।
अब देखते हैं कि urbanization के कारण क्या क्या थे। तो सबसे पहला INDUSTRIALIZATION, कि जैसे जैसे INDUSTRIALIZATION बढ़ते गए more and more people rural area से अर्बन एरिया तरफ जाते गए, किस लिए? बेटर एम्प्लॉयमेंट के लिए। और ये जो प्रोसेस ऑफ urbanization है ये हम हर जगह देख सकते हैं, कोई भी डेवलपिंग या डेवलप कंट्रीज में ये प्रोसेस हो ही रही है। दूसरा है MODERNIZATION। जो हमारा अर्बन एरियाज है वहाँ पे न्यू टेक्नोलॉजी है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, बेटर हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ है, मेडिकल फैसिलिटीज़ है, बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है। और जिसके कारण क्या हो रहा है कि rural एरिया के पीपल इसके तरफ अट्रैक्ट होते जा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अर्बन एरियाज तरफ माइग्रेट कर रहे हैं। तो MODERNIZATION भी एक कारण है urbanization का। तीसरा है कॉमर्शियलाइजेशन। जो हमारा modern day trade and commerce है उसके कारण भी urbanization बढ़ते गई। और ये क्यों हुई? क्योंकि डेवलपमेंट ऑफ ट्रेड के कारण हमारे पास कॉमर्शियल अपॉर्चुनिटी बढ़ते गई, जिसके कारण अर्बन एरियाज में रिटर्न्स हाई हो गई, जिसके कारण पीपल अर्बन एरियाज के तरफ जाते गए, मतलब वहाँ पे उन्हें फ़ायदा या वहाँ पे उनका इनकम बढ़ गई, जिसके कारण अर्बन एरियाज के तरफ हम प्ली कर रहे हैं। चौथा है हमारा सोशल बेनिफिट्स। सोशल बेनिफिट्स जैसे कि अर्बन एरियाज में बेटर एजुकेशन है, बेटर हेल्थ केयर है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अच्छी है, सैनिटेशन की अच्छे प्रबंध है, सोशल स्टेटस है, बेटर रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ है जैसे ग्राउंड्स है, थिएटर्स है, पार्क्स है, क्लब्स है, जिसके कारण हम अर्बन एरियाज़ के तरफ मूव करते गए ताकि हमें मॉडर्न लाइफस्टाइल मिल सके। तो सोशल बेनिफिट्स भी एक कारण है urbanization का। उसके बाद आया सबसे ज़रूरी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़। अनएम्प्लॉयमेंट तो दिन पर दिन बढ़ते ही जा रही है। तो rural एरियाज़ में मेनली जो पीपल है वो डिपेंड करते थे किस पे? एग्रीकल्चर पे या उसके अलाइड एक्टिविटीज़ पे। लेकिन अर्बन एरियाज़ पे बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है। इसके अलावा बहुत सारे सेक्टर में जैसे एजुकेशन सेक्टर हो जाए, health sector, transport sector, sports sector, किसी भी सेक्टर में आपको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी है। ऊपर से एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो सीजनल डिपेंडेंस है मानसून पे, या नहीं तो ऐसे कंडीशन जब नेचुरल कैलेमिटीज आ जाए जैसे ड्राउट हो जाए या फ्लड आ जाए, तब वो मजबूर कर देती है पीपल को कि वो अर्बन एरियाज तरफ माइग्रेट करे ताकि उन्हें लाइवलीहुड मिल सके। तो एम्प्लॉयमेंट भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट कारण है urbanization का। अब देखते हैं कि urbanization होने के कारण कुछ पॉजिटिव इफेक्ट्स भी आए, कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स भी आए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि पॉजिटिव इफेक्ट्स क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला आया हमारा एफिशिएंसी। ठीक है, एफिशिएंसी क्या हो गया कि अर्बन एरियाज में, अर्बन एरियाज हमें रिसोर्सेज बहुत एफिशिएंटली प्रोवाइड कर सकते हैं rural एरियाज के कंपैरिजन। जैसे क्लीन वाटर, हाउसिंग, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब अर्बन एरियाज में हमें आराम से मिल जाती है। दूसरा एक्सेसिबिलिटी, जो बेसिक रिसोर्स है उसके अलावा जो health care, medical facilities, higher and better education, transport, entertainment, ये सब अर्बन एरियाज में ज़्यादा एक्सेसिबल है। तो ये थी इसकी पॉजिटिव इफेक्ट। और भी है पॉजिटिव इफेक्ट, चलिए वो भी देख लेते हैं। जैसे कि बताया एक्सेसिबल है, जैसे एजुकेशन, अर्बन एरियाज में बहुत सारे स्कूल है, यूनिवर्सिटी है, कॉलेज है as compare to rural areas, जिसके कारण स्टूडेंट को ऐसे भी for higher and better education के लिए माइग्रेट करना पड़ता है अर्बन एरियाज पे के लिए। और अर्बन एरियाज में स्टूडेंट के पास variety of career option available है in comparison to rural areas. तो ये इसके एक पॉजिटिव है। हेल्थ केयर में देखें तो अर्बन एरियाज में बहुत सारे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं in comparison to rural areas. Doctors भी अच्छे हैं, फैसिलिटीज़ भी अच्छी हैं। इनफैक्ट क्रिटिकल केस में भी हमें अर्बन एरियाज पे ही डिपेंड करना पड़ता है। बेटर एम्प्लॉयमेंट है क्योंकि अर्बन एरियाज में न्यूमरस एम्प्लॉयमेंट है क्योंकि वेरियस सेक्टर्स ओपन है। इनफैक्ट उसके साथ साथ बिजनेस ऑप्शन भी अवेलेबल है हमारे सिटीज़ में। फिर आते हैं बेटर सोशल एमलगमेशन। इसका मतलब होता है कि मेल मिलाप। urbanization जो है वो प्रमोट करती है कल्चरल एंड सोशल फ्यूज़न को। पीपल जो अलग रिलीजन, कास्ट और जेंडर के हैं वो एक साथ काम करते हैं और जिसके कारण वो सोशलाइज हो जाते हैं एक दूसरे से, जो हमारा पुराना जो सोशल एंड कल्चरल बैरियर्स था उसे ब्रेक कर देते हैं, जिसके कारण हमें बहुत सारे फायदे हुए। जैसे जो हमारे society में कुछ एविल्स प्रेजेंट थे जैसे कि कास्ट सिस्टम, चाइल्ड मैरिज और कुछ ओल्ड ट्रेडिशनल बिलीफ जैसे मैजिक एंड विचक्राफ्ट, ये सब धीरे-धीरे ख़त्म होते जा रही है। अब आते हैं कि इसके कारण क्या-क्या प्रॉब्लम्स अराउज हुए। प्रॉब्लम मतलब इसके नेगेटिव। तो सबसे पहला ओवर क्राउडिंग हो गया। कि ओवर क्राउडिंग मतलब क्या होता है कि over population in urban areas due to migration. People इतना ज़्यादा माइग्रेट करने लग गए कि अब अर्बन एरियाज में जगह ही नहीं है। अब जब ओवर पॉपुलेशन हो गई है तो लैक ऑफ हाउसिंग फैसिलिटीज़ हो गई है। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई डिमांड ऑफ हाउसिंग बढ़ती गई और जिसके कारण हाउसिंग फैसिलिटीज़ भी घट गई। स्टार्टिंग में तो ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे थे, लेकिन अब अनएम्प्लॉयमेंट की भी बात आ गई। और इसका मेन कारण क्या है? Over population in the urban areas, migration के कारण, जिसके कारण क्या हुआ, जो ग्रोथ इन इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ है वो फेल कर गई कि वो अपना रफ्तार अर्बन पॉपुलेशन के ग्रोथ के पैरेलल रख पाए। तो ये प्रॉब्लम थी। इसके अलावा स्लम्स एरिया बढ़ते गए।
क्योंकि अनप्लान्ड ग्रोथ हुई है अर्बन एरियाज में, जिसके कारण स्लम्स बढ़ते गए। तो राइज इन स्लम्स एरियाज भी आप देख सकते हैं कि एट अलार्मिंग रेट बढ़ते ही जा रही है, जिसके कारण पॉवर्टी, urbanization और अनएम्प्लॉयमेंट ये मेजर रीज़न है हमारे स्लम्स एरिया बढ़ने के। इसके साथ ही साथ ट्रैफिक भी बढ़ती गई, क्योंकि urbanization के कारण हम बहुत सारे व्हीकल्स देख सकते हैं रास्ते में, जिसके कारण ट्रैफिक कंजेशन होने लगी और हमारा मूवमेंट स्लो और डिफ़िकल्ट हो गया। इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट पॉल्यूशन भी बढ़ गई। पॉल्यूशन जो एयर, वाटर, लैंड किसी भी ले लीजिए, सब में बढ़ती गई। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रीज जो है वो green house gases, fuel combustion by vehicles, waste disposal, ये सब क्या किए, टेम्परेचर को राइज कर दिए हमारे, और जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग आ गई। और अभी तो आपको पता है कि एस्टिमेट किया गया है कि 2000 मतलब आने वाले तीन साल, तीन से पाँच सालों में पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस और टेम्परेचर राइज कर जाएगी, जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग की खतरा और बढ़ते जाएगी, ओजोन लेयर डिप्लीशन के खतरा बढ़ते जाएगी और वेरियस हैजार्डस डिजीज भी इसके कारण होने लगेगी। अब इसके अलावा urbanization के कारण और भी कुछ कुछ है, जैसे डिफॉरेस्टेशन बढ़ते गए। हम इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए या खुद सेटअप होने के लिए फॉरेस्ट को काटते चले गए, जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ गई, पॉपुलेशन भी बढ़ गई, डिजीज़ भी आ गए, जिसके कारण हमारा डेवलपमेंट भी रुक गया और मॉर्टिलिटी रेट बढ़ गई, मतलब बच्चों की मौत या आदमियों की मौत बढ़ने लग गई। बायोडाइवर्सिटी लॉस हो गई, फायर हैजार्ड्स आ गए, क्राइम बढ़ गया, अर्बन में हीट बढ़ गया, lack of housing and open areas हो गए, एबनॉर्मल बर्थ्स होने लगे, बहुत सारे बच्चे तो पेट में ही मर जा रहे हैं। तो ये सब भी प्रॉब्लम अराउज होने लग गई। तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं इससे? हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि urbanization जो है वो रैपिड इंक्रीज में है हमारे कंट्री में। ये एक तरह से अच्छा है हमारे कंट्री के प्रोग्रेस के लिए कि बहुत से ज़्यादा से ज़्यादा लोग मॉडर्न लाइफ जीना चाहते हैं, बेटर एजुकेशन चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ चाहते हैं। लेकिन इसके साथ साथ कुछ नेगेटिव रिपरकशन तो है ही, कुछ अच्छे के साथ कुछ ख़राब तो होता ही है। इसीलिए हमें ज़रूरी पड़ गई कि हम urbanization को कंट्रोल करें, क्योंकि जैसे जैसे पॉपुलेशन, INDUSTRIALIZATION और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बढ़ते गई है, वैसे वैसे यहाँ पे urbanization बढ़ते गए। तो हमें इसे किसी तरह भी रोकना होगा। तो हमें ये तीनों चीज़, जो INDUSTRIALIZATION या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या बेसिक फैसिलिटीज़ जो अर्बन एरियाज़ में अवेलेबल है उसे हमें रूरल एरियाज़ में भी प्रोवाइड करना होगा। हमें एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा से ज़्यादा रूरल पीपल को रूरल उनके ही एरिया में जनरेट करके देना होगा, एजुकेशन देना होगा, health care, transport, sanitation facility, सारे चीज़ हमें उन्हें उन्हीं के एरिया में प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तब इससे इसका जो नेगेटिव impact है वो ख़त्म हो जाएगा और हमारा देश धीरे-धीरे और अच्छी रेट में डेवलप करने लगेगा। तो ये थी पूरी urbanization की कंसेप्ट। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट ज़रूर से करके बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इस तरह के और वीडियोस देखना है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं या मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियो की लिंक शेयर कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.